आज मैं आपके साथ मूंग दाल की खिचड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मूंग दाल की खिचड़ी काफ़ी हेल्दी होता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। मूंग दाल की खिचड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो ग्लास चावल लिया है, एक ग्लास मूंग की दाल। कुकर में मैं डाल देती हूँ दो ग्लास चावल, एक ग्लास मूंग की दाल। इसे मैं ग्लास से नाप के डाल रही हूँ। चावल और मूंग दाल को मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। यहाँ पे मैंने दो ग्लास चावल लिया था और एक ग्लास मूंग की दाल ली है, तो इसमें मैं चार ग्लास पानी डाल दूंगी। फिर इसमें मैं डाल दूंगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसमें मैं डाल दूंगी एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो विसल आने तक इसे हमें पकाना है। खिचड़ी हमारी पक गई है तो मैं तड़का लगा लेती हूँ। तड़का लगाने के लिए कढ़ाई में मैं डाल देती हूँ दो चम्मच Desi Ghee. घी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है तो अभी इसमें मैं डाल देती हूँ आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा। फिर इसमें मैं डाल देती हूँ एक चुटकी हींग। हींग हमारे पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। जब कभी भी आप दाल या तो खिचड़ी बना रहे हैं तो आप उसमें एक चुटकी हींग जरूर डालें। जीरा हमारा अच्छी तरीके से चटक चुका है तो अभी इसमें मैं डाल देती हूँ बारीक कट किया हुआ लहसुन, एक इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक और चार हरी मिर्च। इसे भी मैंने बारीक कट करके लिया है और इसे भी मैं एक सेकेंड के लिए सौते कर लेती हूँ। तो अभी इसमें मैं डाल देती हूँ बारीक कट किया हुआ प्याज। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज का प्याज लिया था, इसे भी मैंने बारीक कट करके लिया है। इसे आपको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसे आपको सिर्फ इतना ही पकाना है ताकि प्याज का जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो जाए। ये देखिए प्याज का जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो चुका है। तो अभी इसमें मैं बारीक कट किया हुआ टमाटर डाल देती हूँ। यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिया था, इसे भी मैंने बारीक कट करके लिया है। फिर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। नमक आपको ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ टमाटर सॉफ्ट हो जाए उतना ही नमक आपको डालना है, क्योंकि खिचड़ी में भी हमने नमक डाला है। इसे भी मैं अच्छे तरीके से मिक्स करके लेती हूँ। फिर मैं इसमें डाल दूंगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसे भी मैं अच्छे तरीके से मिक्स करके लेती हूँ। ये देखिए टमाटर जो है वो अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो अभी इसमें मैं खिचड़ी डाल देती हूँ और इसे हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इसमें मैं डाल देती हूँ आधा ग्लास गर्म पानी और इसे भी मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और इसे मैं ढक के दो से तीन मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम पे पका लूँगी। खिचड़ी जो है वो बनके तैयार हो चुकी है। फिर इसमें मैं डाल देती हूँ बारीक कट किया हुआ फ्रेश धनिया और इसे भी मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। मूंग दाल की खिचड़ी हमारी बनके तैयार है।
और इसके साथ खाने के लिए मैं हरी चटनी बना के तैयार कर लेती हूँ। हरी चटनी बनाने के लिए ग्राइंडर जार में मैं डाल देती हूँ आधी कटोरी फ्रेश धनिया, तीन से चार लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च, तीन टमाटर, इसे भी मैंने कट करके लिया है, आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए चटनी हमारी बनके तैयार है। खिचड़ी और चटनी दोनों भी हमारी बनके तैयार है। तो इसे मैं एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ और ऊपर से एक चम्मच मैं डाल देती हूँ Desi Ghee, जिससे मूंग दाल की खिचड़ी जो है वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार आप मेरे तरीके से मूंग दाल की खिचड़ी बना के देखिए, सभी को काफी पसंद आएगा। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।